क्या राहूल बनेंगे घर के नए कैप्टन पवित्रा और अजाज ने बनाया मास्टर प्लान टीवी रियालिटी शो बिग बॉस के घर में अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कैप्टन सी टास्क जहां घर के सदस्यों के बीच छटा कैप्टन बनाये जाने को लेकर चिडी हुई है जंग सभी ये जानना चाहते हैं कि घर का अगला कैप्टन कौन बनने वाला है और जैसा की अपकमिंग एपिसोड के प्रोमो में दिखाया गया है कि रुबीना और राहूल के बीच कैप्टन सी की जंग चल रही है ऐसे में ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि अगर कैप्टन सी की रेस रुबीना और राहूल के बीच है तो इसमें निश्ची तोर पर राहूल स्ट्रॉंग नजर आ रहे हैं और राहूल घर के नए कैप्टन बन सकते हैं बिते एपिसोड में पवित्रा और एजाज अगले कैप्टन सी की बात करते वक्त राहूल को समर्थन करने की बात कहते सुनाई दिये थे क्योंकि एजाज एक बार घर का कैप्टन बन चुके हैं इसलिए अगर घर के किसी सदस्य को कैप्टन चुनने का मौका उन्हें मिलेगा तो वो राहुल को ये मौका जरूर देना चाहेंगे वहीं पवित्रा ये कहती सुनाई दी कि मैं भी कैप्टन बनना चाहती हूँ लेकिन अगर मेरे चांस कम हुए तो मैं राहुल को ये मौका जरूर दूँगी वहीं दूसरी तरफ अली कैप्टन बन चुके हैं और राहुल के अच्छे दोस्त हैं इसलिए अली भी राहुल का समर्थन कर सकते हैं क्योंकि जब अली कैप्टन बनने वाले थे तो राहुल ने उनकी काफी मदद की थी और अली ने उन्हें भरोसा दिया था कि अगली कैप्टन सी में वो राहुल का समर्थन करेंगे वही निकी का समर्थन भी राहूल को प्राप्त है क्योंकि बीते एपिसोड में दोनों के बीच अच्छी बॉंडिंग बनती दिखाई दी थी वही कविता बीते कुछ एपिसोड से राहूल को जबरदस तरीके से फेवर करती नजर आ रही है इसलिए कविता कभी समर्थन राहूल को मिल सकता है रही बात जान, रुबीना, अभीनव और जैस्मीन की तो जान भी राहूल को सपोर्ट कर सकते है अब ऐसे में रूबिना, जैस्मीन और अभिनव ये तीन लोग ही ऐसे सदस से बचते हैं जो राहूल का समर्थन करते नहीं दिखाई दे रहे हैं इस लिहाज से अगर कैप्टन सी की रेस राहूल और रूबिना के बीच हुई तो निश्चित तोर पर इसमें राहूल का पलडा भारी दिख रहा है ये कहना अतिश्योकती नहीं होगी बिग बॉस से जुड़ी इसी तरह की खबरे लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं